To our channel. तो आई होप कि आप सबने जो है योगा मेथडोलॉजी पे जो क्वेश्चन सीरीज अपलोड हुई है उसे देखा होगा, उसे लाइक किया होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। सो नेक्स्ट जो डिमांड आई है वो है मनोज जी के द्वारा कि Hatha yoga की क्वेश्चन सीरीज़ जो है हम बनाएँ। तो this is part one for Hatha yoga series, because आप सब जानते हैं कि Hatha yoga में एट टेक्स्ट जो है हमारी यूजीसी नेट सिलेबस में ऐड हुई हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हम जो है part by part Hatha yoga को पूरा कवर करेंगे। So without wasting our time let's get started. So the first question is how many type of kumbhakas are described in Hatha Yoga Pradipika? Six, seven, eight और नाइन। तो जैसा कि आप सब जानते हैं हमारे जो Hatha yoga Pradipika है उसमें प्राणायाम को दो तरीके से बांटा गया है, सगर्भ और निर्गर्भ। निर्गर्भ तो उसमें जो है संहिता जो क्लासिफिकेशन है उसके ये दो पार्ट हैं, सगर्भ और निर्गर्भ। तो संहिता जो है उसमें ये दो पार्ट हैं। उसके अलावा आठ तरह के जो प्राणायाम्स हैं उसी को जो है आठ तरह के कुंभक जो है Hatha yoga Pradipika में बताए हुए हैं, जिनका आठ नाम है संहिता, सूर्यभेदा, उज्जायी, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा और केवली। तो ये the correct answer is आठ, option number C. So the next question is which of the following kumbhaka is not described in Gherand Samhita? Gherand Samhita में कौन से कुंभक की वर्णन नहीं की गई है? तो जैसा कि आप सब जानते होंगे घेरंड संहिता में शीतली, सूर्यभेदी संहिता के अलावा शीतकारी जो है वो डिस्क्राइब नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन is Suryabhedi pranayama is very useful because. Suryabhedi क्यों यूजफुल है, क्यों उसे करना चाहिए? It makes digestive system strong, takes away fear of death, eliminates vata dosha और ऑल ऑफ द अबोव। तो जैसा कि हम सब जानते हैं सूर्यभेदी मतलब हीट प्रोड्यूसिंग होगा, तो हमारा ये क्या करेगा, एलिमिनेट करेगा वात दोषा को। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एलिमिनेट्स वात dosha. Question number four, which of the following bandha is performed during the practice of Vajroli mudra? Vajroli mudra के समय कौन सा बंधा हमें लगाना चाहिए? मूल बंध, जालंधर बंध, उद्यान बंध और महाबंध। तो जैसा कि आप सब जानते हैं वज्रोली मुद्रा जो है वो निचले हिस्से की यानी कि अपान वायु की जो लोकेशन है, सीट है, वहाँ से की जाती है। तो वहाँ हमारा जो है एक ही मुद्रा लगता है, एक ही बंधा लगता है, उसे हम कहते हैं मूल बंधा, जो हमारे मूलाधार चक्र के पास लगता है, उसको स्टिमुलेट करता है। जालंधर बंध हमारे गले और विशुद्धि चक्र से रिलेटेड है, वही उद्यान बंध हमारी चेस्ट यानी कि प्राणा का जो सीट है उससे और अनाहत चक्र से रिलेटेड है। तो वज्रोली मुद्रा की पोजीशन और उसका फंक्शन देखते हुए मूल बंधा जो होगा वो होगा correct answer.
Next is question number five, by practice of which mudra the effect of poison is lost. कौन सी मुद्रा से पॉइजन का जो इफेक्ट है या जहरीला जो इफेक्ट है वो भी ख़त्म हो सकता है? तो अगर आप Hatha yoga पढ़ेंगे तो उसमें बताया गया है कि जो खेचरी है वो हमारी जो है उस बिंदु से जो अमृत गिरता है, नेक्टर जो हमारी बॉडी में गिरता है, उसे पीने में या उसे उस डाइजेस्टिव फायर में ख़त्म होने से बचाती है या डिस्ट्रॉय होने से बचाती है। तो वो जो नेक्टर वाली हमारी मुद्रा होगी वही क्या होगी, पॉइजन से बचाएगी। तो महामुद्रा, महाभेद, खेचरी और काकी यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री खेचरी, because वो बिंदु से जो अमृत गिरता है उसको रोकने में मदद करती है। Next question, question number six is according to Gherand Samhita which is the first step of Hatha yoga. तो जैसा कि आप सब जानते हैं घेरंड संहिता, हठ योग प्रदीपिका दो मुख्य जो है ग्रंथ माने गए हैं Hatha yoga के। तो यहाँ पे Hatha yoga जो है घेरंड जी के अकॉर्डिंग उसका पहला स्टेप क्या है, पहला अंग क्या है उस सप्तांग योग का? षटकर्म, आसन, सूर्य नमस्कार या प्राणायाम। तो आप सब जानते हैं जो पहला हमारा घेरंड संहिता का चैप्टर है वो है षटकर्म। तो the right answer is Shatkarma. Question number seven is which kriya should be perform during Nauli kriya. Nauli के समय कौन सी क्रिया हमें परफॉर्म करनी चाहिए या कौन सी क्रिया हम करते हैं? वातसारा, वारिसारा, अग्निसारा या नन ऑफ the above. तो जैसा कि आप सब जानते हैं नौली के पहले हमें अग्निसार करने की ज़रूरत होती है, या ये दोनों जो है एक दूसरे पे डिपेंडेंट होती है। जितनी अच्छी एक की प्रैक्टिस होगी दूसरा भी उतना ही अच्छा होगा। तो option number C will be the correct answer. Then question number eight is the fear of death is lost due to practice of which mudra. कौन सी मुद्रा से जो मृत्यु का भय है वो खत्म हो जाता है? पाशिनी, मांडुकी, काकी या महाबंध। तो महाबंध जो है वो हमारा मृत्यु के भय को खत्म करता है। Then question number nine is in the position of which asana murchha pranayama can be done. तो मूर्छा प्राणायाम जो Hatha yoga में बताया गया है वो कौन से आसन में रहकर हम कर सकते हैं? पद्मासन, शवासन, मकर आसन या ऑल। तो जैसा कि आपने Hatha yoga Pradipika अगर पढ़ी होगी तो उसमें चित्र भी बना हुआ है कि मूर्छा प्राणायाम जो है हम जनरली पद्मासन में बैठकर करते हैं। तो the correct answer is option number A, Padmasana. Question number ten, for the emotional development of children which mudra is beneficial? Shambhavi, Pashini, Nabho और काकी। सो इमोशनल डेवलपमेंट के लिए हमें शांभवी मुद्रा जो है वो बच्चों को करानी चाहिए।
Question number 11 is during practice of Vipareet Karni Mudra the opposite situation occur between. क्या होता है विपरीत करनी मुद्रा करते समय और किस दो चीज़ों की जो है लोकेशन या उनकी पोजीशन जो है जस्ट अपोजिट हो जाती है। अन्नमय या प्राणमय कोशा, सूर्य और चंद्र, ब्रेन एंड हार्ट, प्राण एंड अपान वायु। So the correct answer is Surya and Chandra, because ऐसा हम मानते हैं कि हमारा जो पेट है या हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो सूर्य है और चंद्र हमारा जो है वो हमारा सर है या गले के ऊपर जितना हिस्सा हमारा आता है वो चंद्र का हिस्सा माना जाता है। तो हम विपरीत करने में क्या करते हैं, सूर्य को ऊपर लाते हैं, चंद्र को नीचे। तो the correct answer is option number B, Surya Chandra. Question number 12, the practice of which mudra increases the consciousness and awareness of human beings. कौन सी मुद्रा से कॉन्शियसनेस और अवेयरनेस बढ़ती है? महाभेद, महामुद्रा, शांभवी और ऑल। तो महामुद्रा जो है कॉन्शियसनेस बढ़ाने के लिए की जाती है। Next is question number 13, practice of Mool Shodhan Kriya strengthen which type of vayu. मूल शोधन करने से कौन सी वायु जो है वो मजबूत होती है या प्रबल होती है? उदान वायु, व्यान वायु, अपान वायु या प्राण वायु। तो अगर आपने हमारे क्वेश्चन आंसर सीरीज इसके पहले देखे होंगे तो मैंने एक शॉर्ट निमोनिक्स बताए थे डायग्राम के साथ कि हमारी बॉडी में पोजीशन के हिसाब से अगर कोई इंसान सीधा खड़ा है तो उपसव जो है हमारा शॉर्ट फॉर्म है, तो आप जो है अपने शरीर के हिस्से को उपसव में बांट सकते हैं। तो गले के ऊपर उदान, यू, पी, प्राण मतलब आपका जो चेस्ट है वो, फिर आता है एस यानी कि समान, समान नाभि तक होता है, समान मतलब, अ, नाभि से नीचे जो होगा वो ए, अपान, और उसके अलावा जो होगा पूरी बॉडी में व्यान। तो यहाँ पे मूल शोधन जो है हमारी जनरली एनस रीजन में हम करते हैं और इसमें जो वायु प्रबल होगी वो होगी अपान वायु, क्योंकि नाभि से निचला हिस्सा जो होता है वो अपान वायु का होता है। Question number 14, according to Hatha Yoga Pradipika which is the first limb of Hatha yoga. तो जैसा कि अभी जस्ट हमने देखा था कि घेरंड संहिता या सप्तांग योग का पहला अंग क्या था, षटकर्मा। वैसे ही यहाँ पूछा गया है कि हठ योग का, हठ योग प्रदीपिका के अनुसार पहला अंग कौन सा है, षटक्रिया, आसन, प्राणायाम या सूर्य नमस्कार। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आसन। आसन हमारा हठ योग प्रदीपिका का पहला अंग है। Question number 15, regular practice of which pranayama और kumbhak makes a sadhak to float effortlessly on water. कौन सा कुंभक या प्राणायाम इंसान को पानी में चलने या तैरने की शक्ति देता है? केवली, मूर्छा, प्लावनी या संहिता। तो प्लावनी हमारा जो है, जो कि हठ योग प्रदीपिका में बताया गया है, उससे हमको तैरने की या पानी में चलने की शक्ति जो है मिलती है।
Question number 16, according to Swami Swatmarama, जिन्होंने हठ योग प्रदीपिका लिखी थी, विच बंधा is best? मूलबंध, उद्यान बंध, जालंधर बंध और महाबंध। तो हमारा जो उद्यान बंध है वो जो है बेस्ट बंधा माना गया है। इवन उसके बाद भी और भी जो टेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो बंधा की कैटेगरीज में मूल बंध, जालंधर बंध और महाबंध में भी उद्यान बंध को सबसे अच्छा माना गया है, क्योंकि वो अप-, समान और प्राणवायु को मिलाने की कोशिश करता है या उसकी सिद्धि से प्राण और अपान जो है एक साथ आ जाते हैं। Question number 17, which mudra should be perform before Vajroli mudra? Vajroli के पहले हमें कौन सी मुद्रा करनी चाहिए? शांभवी, खेचरी, महाबंध या फिर शक्तिचालिनी? तो जैसा कि आप नाम से ही देख पा रहे हैं, शांभवी हम आँख को जो है अजना पे ध्यान लगाते हैं, हल्की सी आँख खोल के। शांभवी हमारी जीभ से होती है। महाबंधा जो है वो बंधा है जिसमें हम जालंधर उद्यान और मूलबंध लगाते हैं। शक्ति चालिनी जो है वो हमारी वज्रौली की जगह यानी कि, अ, लोअर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या फिर मूल धार, मूलधारा चक्र की जो पोजीशन है वहाँ से ही करी जाती है। तो वज्रौली के पहले शक्ति चालिनी हमें करनी चाहिए ताकि वज्रौली मुद्रा जो है वो सिद्ध हो सके, ऐसा हठ योग में बताया गया है। Question number 18, which chakra is activated by practice of Tadagi mudra? Tadagi mudra से कौन सा चक्रा एक्टिवेट होता है? मूलाधार, विशुद्धि, मणिपुरा या अनाहत? तो ताड़ागी का मतलब जो होता है, ये एक बार क्वेश्चन में आया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कि ताड़ागी वर्ड का मीनिंग क्या होता है। तो ताड़ागी वर्ड का मतलब होता है टैंक। तो बेसिकली ये जो हमारे है पेट एब्डोमिनल एक्सरसाइज में आता है, एब्डोमिनल आसन में आता है, तो उससे जो है आपका मणिपुरा चक्र जो है वो एक्टिवेट होता है। Question number 19, which chakra is activated by practice of Pashini mudra? Pashini mudra से कौन सा चक्र एक्टिवेट होता है? मूलाधार, अनाहत, विशुद्धि या बोथ मूलाधार एंड विशुद्धि? तो the correct answer is Muladhara and Vishuddhi, because जो इसकी पोजीशन होती है वो अपराइट होती है या इन्वर्टेड आसनास में इसको गिना जाता है। Question number 20, which type of bandha, this is of bandha is performed showing the practice of Shakti Chalini mudra? Shakti Chalini mudra के लिए या प्रैक्टिस के लिए कौन सा बंधा हमें करना चाहिए? मूल बंध, जालंधर बंध, उद्यान बंध या महाबंध? तो शक्ति चालिनी मुद्रा के लिए हमें उद्यान बंध को सिद्ध करने की या परफेक्ट करने की ज़रूरत होती है। तो option number C is the correct answer. Next is which chakra is activated by practice of Jalandhar bandha? Jalandhar bandha जैसा कि आप सब जानते होंगे गले में किया जाता है और गले में हमारा विशुद्धि होता है। तो इसका तो आंसर बहुत ही ईजी है, विशुद्धि।
Question number 22 is which chakra is activated by practice of Uddiyana Bandha? तो उद्यान बंध जैसा कि आप सब जानते हैं हमारा चेस्ट रीजन, पर्टिकुलरली हम जो है अपने सांस को रोक के कुंभक लगा के जो है चेस्ट को ऊपर खींचने की कोशिश करते हैं। तो इसमें जो है आपका मणिपुरा चक्र जो है मेनली इन्वॉल्व होता है, क्योंकि प्रेशर जो क्रिएट होता है आपके मणिपुरा चक्र में क्रिएट होता है। तो option number A will be the correct answer. Question number 23, which mudra is also known as earth element oppressor? Earth element को ऑप्रेस करने वाली मुद्रा कौन सी है? वायु मुद्रा, सूर्य मुद्रा, अपान मुद्रा और शंख मुद्रा। तो हमारी जो सूर्य मुद्रा है वो अर्थ एलिमेंट या फिर अर्थ पृथ्वी तत्व को ऑप्रेस करती है। Which type of pranayama is not mentioned in the text Gherand Samhita? Gherand Samhita में किन निम्न में से किन प्राणायामों का वर्णन नहीं किया गया है? प्लाविनी, मूर्छा, केवली या संहिता। तो हमारे घेरंड संहिता में मूर्छा, केवली और संहिता का वर्णन है। सिर्फ जो है प्लावनी जो है वो हठयोग प्रदीपिका में बताया गया है, घेरंड संहिता में नहीं बताया गया है। Which type of pranayama is not mentioned in Hatha Yoga Pradipika? Hatha Yoga Pradipika में कौन सा प्राणायामा का टाइप नहीं बताया गया है? तो अभी जस्ट हमने देखा था घेरंड संहिता में कौन सा नहीं बताया गया है, अब हम देख रहे हैं हठ योग में कौन सा नहीं बताया गया है। केवल प्लावनी, मूर्छा या शीतली। तो घेरंड हठ योग प्रदीपिका में केवल नहीं बताया गया है, जो कि घेरंड संहिता में बताया गया है। Next question is how many type of dharanas are mention in the Gherand Samhita? 3, 4, 5 और 6। घेरंड संहिता में कौन सी धारणाएं, कितने टाइप की धारणाएं बताई गई हैं? तो 5 धारणाएं बताई गई हैं हमारे 5 जो तत्व हैं उनके बेसिस पे। तो जैसा कि आप ये टेबल देख पा रहे हैं, 5 धारणा मुद्रा, इसमें मुद्रास के नाम लिखे हैं, तत्व लिखे हैं, उनके रंग लिखे हैं, उनका लेटर या फिर बीज मंत्र लिखे हैं, उनका फॉर्म मतलब किस आकार में वो है वो लिखा है, उसके देव कौन है और उनकी पोजीशन क्या है और उनका कितनी देर तक ध्यान करना चाहिए, ये सब जो है घेरंड संहिता में बताया गया है। तो आप इस चार्ट को रिफ़र कर सकते हैं इसके लिए particularly. Next question is question number 27, by practice of Mool Bandha dash vayu and dash vayu starts harmonising. मतलब कौन सी दो वायु जो है समान अवस्था में आती है मूल बंधा की प्रैक्टिस करने से? अपान और प्राण, उदान और समान, व्यान और प्राण और प्राण या उदान। तो मूल बंधा जो है हमारे निचले हिस्से में होता है, तो हम क्या करते हैं, एनल कॉन्ट्रैक्शन करते हैं पर्टिकुलरली मूल बंधा में। तो हमारा अपान क्योंकि नाभि से नीचे है और हम उसको ऊपर खींचने की कोशिश करें तो हमारा प्राण, क्योंकि हमने कुंभक लगाया है, तो अपान एंड प्राण वायु जो है वो हार्मोनाइज हो रही है, समान अवस्था में आ रही है। Question number twenty eight is how many mudras are described in Shiva Samhita. Shiva Samhita में कितनी मुद्राओं का वर्णन किया गया है? फाइव, सिक्स, एट और टेन। तो शिव संहिता में हमारी दस मुद्राओं का वर्णन जो है वो किया गया है। Practice of mudra leads to pratyahara, ध्यान, धारणा या समाधि। मुद्रा की प्रैक्टिस करने से या उनका प्रैक्टिस या उनको करने से क्या जो है वो सिद्ध होता है? प्रत्याहार, ध्यान, धारणा या समाधि। तो प्रत्याहार के लिए हम मुद्रा करते हैं, तो option number A will be the correct answer. Question number thirty, regular practitioner of which asana do not face problem of navel displacement. तो नाभि खिसकने की दिक्कत निम्न में से कौन से आसन करने वालों को नहीं होती है? उत्थानपाद आसन, चक्रासन, मंडूकासन और सर्वांगासन। तो option number A that is Uttanpad आसन करने वालों को नेवल डिस्प्लेसमेंट जो है वो कभी नहीं होता है। Question number thirty one is which type of mudra is used in eliminating coryza and allergy. Allergy और कोराइजा के लिए जनरली कोल्ड और एलर्जीज के लिए कौन सी मुद्रा जो है उसको बेस्ट माना गया है? लिंग मुद्रा, प्राण मुद्रा, सूर्य मुद्रा और अपान मुद्रा। तो लिंग मुद्रा जो है उसको बेस्ट माना गया है। इवन जो पुराने आप अगर देखेंगे ग्रंथ या पुराने लोग जो थे वो लिंग मुद्रा का इस्तेमाल करते थे ठंडी और कोल्ड वगैरह के लिए। तो लिंग मुद्रा जो है जनरली हम क्या करते हैं, दोनों फिंगर्स, दोनों हाथों के फिंगर्स को इंटरसेक्ट करते हैं और अंगूठी को जो है वो बाहर और ऊपर की तरफ रखते हैं, तो ऐसे लिंग मुद्रा की जाती है। Question number thirty two, which mudra is perform by placing tips of the ring finger and thumb together. Ring finger और थंब से कौन सी मुद्रा बनती है? सूर्य मुद्रा, प्राण मुद्रा, पृथ्वी मुद्रा और वायु मुद्रा। तो हमारी पृथ्वी मुद्रा जो है वो रिंग फिंगर और थंब से बनती है। Next, dash mudra is made by placing tips of index finger and thumb together. Index finger और थंब से जो है कौन सी मुद्रा बनती है? सूर्य मुद्रा, वायु मुद्रा, प्राण मुद्रा या अपान मुद्रा। तो हमारी जो वायु मुद्रा है वो हमारे इंडेक्स फिंगर यानी कि तर्जनी और अंगूठे से बनती है। Next is which of the following is incorrect. निम्न में से कौन सा मैच जो है वो गलत है? थंब जो है वो मतलब हमारा अंगूठा जो है वो अग्नि तत्व को दर्शाता है, हमारी तर्जनी हवा को, मिडिल फिंगर हमारा स्पेस और रिंग फिंगर हमारा वाटर। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो गलत है क्योंकि हमारी रिंग फिंगर जो है हमारे अर्थ एलिमेंट यानी कि पृथ्वी तत्व को दर्शाती है।
What is meaning of word ख इन खेचरी मुद्रा? तो खेचरी मुद्रा में ख का अर्थ क्या है? अर्थ, वाटर, स्पेस और एयर। तो खेचरी मुद्रा में ख का अर्थ है आपका स्पेस, यानी कि आकाश। Question number thirty six, which mudra destroys panchakleshas? पंचक्लेशास को कौन सी मुद्रा जो है वो उनका नाश करती है? महामुद्रा, महाबंध, महाभेद या खेचरी? तो महामुद्रा जो है हमारे पंचक्लेशास को ख़त्म करती है, ऐसा हठयोग में बताया गया है। Question number thirty seven, which asana is related to स्थल वस्ती क्रिया? तो जैसा कि आप सब जानते होंगे हमारी दो तरह की वस्ती होती है, जलवस्ती और स्थल वस्ती। तो स्थल वस्ती जो है हम पश्चिमोत्तानासन लगा के हम करते हैं, वहीं जलवस्ती जो है हम उत्कट आसन में करते हैं। तो option number A will be the correct answer. Paschimottanasana में हम स्थल वस्ती यानी कि लैंड में हम वस्ती करते हैं। Question number thirty eight, which bandhas are perform during practice of Mahabhed mudra? Mahabhed mudra करते वक्त हम कौन सा बंधा लगाते हैं? जालंधर, मूल, उद्यान या फिर सभी? तो इसमें जो सही आंसर होगा महाभेद मुद्रा में आपके तीनों बंधा लगते हैं, इसीलिए option number D will be the correct answer. Then question number thirty nine, Jalandhar Bandh reverse the flow of dash vayu to downwards. समान वायु, प्राण वायु, अपान वायु या व्यान वायु। तो जैसा कि आप सब जानते हैं गले से हम या गले में जो है हम सोलह धाराओं को बंद करते हैं तो जालंधर बंद लगता है और कुंभक हम लगाते हैं। तो उसमें कौन सी वायु का फ्लो जो है वो नीचे जा रहा है या रिवर्स किया जा रहा है, तो हमारी प्राण वायु जो है उसका जो फ्लो है हम रिवर्स करते हैं जालंधर बंध में। Question number forty, practice of bandhas and mudras leads us towards physical world, panchakoshas, karmendriya और ज्ञानेंद्रिया। तो हमारा जो बंधा और मुद्रा जो है हमें हमको अपनी पंचकोशास की ओर लेकर जाता है। How many mudras are described in Hatha Yoga Pradipika? Hatha Yoga Pradipika में कितनी मुद्राओं का वर्णन है? छः, आठ, दस या फिर बारह। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि हठ योग में है मुख्य दस मुद्राओं का वर्णन किया गया है। Next question is question number forty two, which of the following mudra helps in removing wet dream disorder? Wet dream disorder को कौन सी मुद्रा जो है वो ख़त्म करती है? योनि मुद्रा, वज्रोली मुद्रा, काकी और शंखी। तो हमारी वज्रोली मुद्रा जो है वेट ड्रीम डिसऑर्डर को ख़त्म करती है।
How many flavours does a sadhak taste in or during attaining Khechari Mudra? Khechari Mudra के समय कितने तरह के स्वाद को जो है योगी परसीव कर पाता है? चार, पाँच, छः या सात? तो छः तरह के स्वाद जो है वो हठ योग में बताए गए हैं। Question number forty four, meaning of Kurma in Kurma asana. Kurma asana ने कूर्म का अर्थ क्या है? टर्टल, क्रोकोडाइल, लिजार्ड और डियर। तो हमारा कूर्म आसन जो है वो टर्टल को दर्शाता है, यानी कि केचुए की तरह केचुआ उसका अर्थ होता है। तो option number A will be the correct answer. Question number forty five, regular practice of which pranayama brings divine power to sadhak. कौन से प्राणायाम से साधक को जो है सुप्रीम पावर या बोलना चाहिए आध्यात्मिक शक्तियों का मिलती है? मूर्छा, केवली, भ्रामरी या भस्त्रिका। तो अगर आपने Hatha yoga पढ़ी होगी, कोई भी टेक्स्ट Hatha yoga की पढ़ी होगी, तो आपने देखा होगा कि कुंभक को जो है उसको सुप्रीम बताया गया है। सारे प्राणायाम जो है वो कुंभक को निपुण करने के लिए ही कराए जाते हैं, तो केवली को जो है ऐसा माना जाता है। Question number forty six, steadiness is related to which part of Hatha yoga sadhana? Steadiness जो है या कौन से आ, साधन या हठ योग के साधन से हमको मिलती है? आसन, प्राणायाम, मुद्रा या ध्यान। तो हमारा जो आसन है वो हमें स्टेडीनेस देता है, यानी कि स्थिरता देता है। Question number forty seven is Laghavam is related to which practice of Hatha yoga? मतलब लाघव का संस्कृत वर्ड है जिसका मीनिंग होता है हल्का करना। तो हमारा प्राणायाम जो है हमारे शरीर को हल्का करता है, लाघव बनाता है। Question number forty eight, patience is related to which part of Hatha yoga sadhana? Patience जो है या धैर्य किस साधना से हमको मिलता है? मुद्रा, आसन, प्रत्याहार या ध्यान। तो प्रत्याहार के इफेक्ट से हमें जो है पेशेंस डेवलप होता है या योगियों में पेशेंस डेवलप होता है। Question number forty nine, which mudra should be followed by Mahamudra? Mahamudra के बाद कौन सी मुद्रा करनी चाहिए? महाभेद, महाबंध, नभो और पाशिनी। तो महाभेद मुद्रा जो है महामुद्रा के बाद करनी चाहिए, ऐसा हठयोग प्रदीपिका में बताया हुआ है। Question number fifty, last but not the least, but ये वीडियो सेशन पार्ट वन के लिए लास्ट क्वेश्चन है। Which asana is considered to be the best asana? Mandukasana, Trikonasana, Siddhasana और मयूरासन। तो कभी भी Hatha yoga के टेक्स्ट में और इवन किसी भी टेक्स्ट में अगर आप पढ़ेंगे तो सिद्धासन को जो है वो सबसे अच्छा और उच्च श्रेणी का आसन माना गया है बिकॉज़ ये जो सेवेंटी टू थाउजेंड नाड़ीज़ हैं हमारे शरीर में, उन सबको प्यूरिफाई करता है, इसीलिए बेस्ट आसना जो है वो हमारा सिद्धासन होता है। इसके अलावा अगर आप हठ योग प्रदीपिका पढ़ेंगे तो वहाँ पे जो है कुछ सीजन्स उनके इंग्लिश नेम और संस्कृत मंथ संस्कृत नेम्स बताए गए हैं, तो ये आप प्रेफर कर सकते हैं बिकॉज जो हमारे प्राणायाम और योगा की प्रैक्टिस का एग्जैक्ट सही टाइम होता है करने का, वो भी क्वेश्चन आता है, तो ये सीजन्स के नाम आपको जो है वो याद होने चाहिए। Hope you love this video. Do like, share and subscribe our channel. Thanks for watching.